Friends, this is Aastha Patidar, welcome to AT EDUCATION. आज हम पढ़ेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स चैप्टर 9 के क्लास 8 के। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे diagram of male reproductive organ. आप देख सकते हैं ये मैंने डायग्राम बनाया है। अब मैं आपको बताती हूँ क्या क्या कहलाता है। ये जो, अ, लाइंस दिख रही है स्पर्म डक्ट कहलाता है, ये जो है ये पेनिस कहलाता है और ये टेस्टिस कहलाता है। और एक और बात टेस्टिस की, male sex hormones are secreted by the testis. मतलब जो मेल सेक्स हार्मोन्स होते हैं वो टेस्टिस से ही सेक्रेटेड होते हैं। अ, तो आप एक बार इस डायग्राम को अच्छे से देख लीजिए। फ्रेंड्स, ये female reproductive ऑर्गन, हम इसे ओविडक्ट कहते हैं, इसे यूट्रस कहते हैं, इसे वेजाइना कहते हैं और इसे ओवरी कहते हैं। और ओवरी की बात फीमेल सेक्स हार्मोन, अ, ओवरी से ही सेक्रेटेड होता है। किससे? फीमेल सेक्स हार्मोन ओवरी से ही सेक्रेटेड होता है। और फीमेल सेक्स हार्मोन को एस्ट्रोजन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एस्ट्रोजन। तो आप इसे अच्छे से देख लीजिए एक बार। अब हम जानेंगे metamorphosis के बारे में। तो मैं आपको बताती हूँ metamorphosis क्या होता है, पर उसके पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूँगी। जो ये वीडियो देख रहा है वो जानता है metamorphosis क्या होता है? अगर जानता है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं जानता है तो आप टेंशन मत लीजिए, मैं बताती हूँ। तो हम स्टार्ट करते हैं। What is metamorphosis? It is defined as a process in which an animal body structure abruptly change through a cell growth and differentiation. It is a biological process. मतलब metamorphosis एक, एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें एनिमल का जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो अचानक से चेंज होता है, किससे? सेल ग्रोथ से, और ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है। अब मैं आपको एक एग्जांपल भी देना चाहूँगी इसका। This is the example of metamorphosis, the life cycle of a frog. तो हम जानते हैं क्या है life cycle of frog. First point है the tadpole emerging from the egg will have gills, tails etcetera. मतलब जो एक छोटा टैडपोल होता है वो अंडे जो एग होता है उनमें से निकलता है तो उनके पास गिल्स रहते हैं, टेल्स रहते हैं और भी कुछ रहती है चीज़ें। अब सेकंड पॉइंट में है they can swim easily in water, मतलब वो पानी में आराम आराम से तैर सकते हैं। और थर्ड पॉइंट है it undergoes abrupt changes and develop into a mature frog, मतलब, अ, उसमें कुछ, अ, एब्रप्ट चेंजेस होते हैं और एक मैच्योर फ्रॉग में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब आपको दिखाती हूँ मैं इसका डायग्राम, metamorphosis की जो लाइफ साइकिल होती है फ्रॉग की वो बताती हूँ। अ, सबसे पहले एग्स होते हैं, उसके बाद फिर वो एग्स में से निकल के अर्ली टेडपोल्स बनते हैं। उसके बाद धीरे धीरे डेवलप होने के बाद वो लेट टेडपोल्स बनते हैं, इनके पैर बाहर आ जाते हैं और उसके बाद फिर बाद में ये एडल्ट फ्रॉग में बन जाते हैं।
ये क्या है, ये एडल्ट फ्रॉग में एक कन्वर्ट हो गया है। फिर यही रिपीट होगी साइकिल, फिर एग में होंगे, फिर अर्ली टेडपोल, फिर लेट टेडपोल, फिर एडल्ट फ्रॉग में हो जाएंगे। तो अब मैं ये वीडियो यहीं एंड करती हूँ। I hope you like this video. Please like, share and subscribe. Thank you.